पिछले लेक्चर में हमने देखा था कि अरत्माटिक प्रोग्रेशन के टर्म्स के से फाइंड करने हैं जो हमें एपी दिये वाज़े रहेंगी जिसमें ए रहेगा हमारे पास कॉमाट डिफ्रेंस दिये रहेगा और उसके बार सब्सक्राइब हमें सेवन्त एट ते अपर कु कि बेच्टे साइस 5.2 हमने पछले लिट्ट में कम्प्लीट के हैं ऑके अनमे नेक्स आता है अरथमेटिक प्रोग्रेशन की जितने आपको एपी दी है उतने एपी की सम कैसे फैंड करनी या जितने नंबर ऑप टर्म्स उसमें आएंगे उतने या फिर उपनोंने जितने ब find करने के लिए यह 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 number पर जो term होगी उसका ओर term कुन सी हो find क्या होगा हमारे हाँ फॉर्मोला था ओके अभी हमें find क्या करने है कि sum find करने है यह यह तर्म क्या find करने है sum find करने है okay so some find करने के लिए हमारे पास formula है SN is equal to n by 2 2A plus n minus one इंटुटी ओके अब इसी फॉर्मुले को अगर मैं थोड़ा श्प्लिट करूँ यह जो 2a है मैं 2a को ऐसे लिख सकता हूं a प्लस a प्लस n-1 इंटुटी ओके क्या किया है सिर्फ 2a को स्प्लिट किया है 2a को मैंने a प्लस a लिखा है और जब हम ब्रैकेट में इस फॉर्मुला की तरफ देखते है तब हमें पता चलता है यह जो फॉर्मुला है a प्लस n-1 इंटुटी यह फॉर्मुला कहां कहा है am का फॉर्मुला है मतलब मैं इसकी जगह पे an लिख सकता हूं n by 2 a plus am okay so that is also equals to sn so sn is equals to n by 2 a plus l क्यूंकि an means nothing but the last term an जो नहीं की उसमें की क्या नहीं की जो लास्ट टम अगर हमें दी और रहे तो हम उसे गोल सकते है यह बोल सकते है so यहां पर हमें sn calculate करने के लिए तीन फॉर्मुला में लेंगे n by 2 a plus n by 2 2a plus n minus 1 into d और n by 2 a plus am और n by 2 a plus l यह सारे फॉर्मुला में वहां पे लिख दिया है अभी हमें सिर्फ इनी फॉर्मुला का यूज़ करके हमारा next exercise solve करना है और यहां सावी फॉर्मुला नहीं आए यासे पिसी फॉर्मुला को आपको situation की तरह यानिकि जो situation नुमरी करने आएगी उस situation की तरह क्या करने है use करने है जैसे की situation हमने पहले भी देखे थे जब हमने am के तंग की सबसे फॉर्मुला करने है तो हमने देखा कि क्या करना पड़ा था हमें linear pair of equation में गई थे या कि substitution method में गई थे तो उसी तरी किसे यहां के भी क्या करना है that further given condition है फिस situation हमें क्या करना है उसका इस ते माल करके solve करना है okay so now we will move on to the next exercise 5.3 so your first question is find the sum of the following APs the first AP is 2,7,12 up to the 10 terms 2,7,12 up to 10 terms up to the 10 terms हमें क्या करना है sum find रना है so sab se पहले A हमें बता है given data only accept A 2 आयगा B आयगा 7 minus 5 7 minus 2 थो फ्री 7-2 थादिस 5 and up to the 10 terms हमें करना है रना हमें रना हमीद रना हमें क्याक हमें रना हमें so your sin will be equals to n by 2 2a plus n minus 1 into D okay so n हमें हमें रना हमें 10 10 by 2, 2 into first term 2 10 minus 1 into D, D is 5, okay so 2 1s are, 2 5s are 4 10 minus 1, 9 9 5s are 45 so 5 into 45 plus 4, 49 so 49 5s are that is 245 that will be equal to your just 10, okay, so up to the 10 terms, उंके addition कितने आएगी, 245 so बस यहीं तरीके से simple आपको AP देव लिए रहेंगी AP में से आपको first term find करने है first term, common difference और number of terms, यतने का हमें का बोले है आपकोंने some find करने को बोला है, अगर यहां पर 20 बोलाएगों तो हमेर की जगए पे 20 लेते हैं और 20 पूट करके वेल्यूफाइड करते हैं, ओके नाओ नेक्स्ट वन इस माइनस 37, माइनस 33, माइनस 29 माइनस 37, माइनस 33, माइनस 59 अप्टो ट्वेट थांस अप्टो थोट्ट थांस, माइनखने, माइनस 3 मानस 35 द्वेटो थांस 30 स्वेटो थांस Minus 37 so that is minus 33 plus 37 so that will be equal to the 4 so हमारा d जो है या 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 कमन डिफरेंस रहेगा हमारा 4 और अप्टो दे 12 तर्म बोला है so n will be equal to the 12 now formula हमें पता है sn will be equal to n by 2 2a plus n minus 1 into d n yes 12 तर्मारा so 12 by 2 2 into a first term that is minus 37 plus n 12 minus 1 into d तर्मारा 4 2 1s are 2 6s are minus 37 into 2 so 37 2s are 74 that is minus 74 plus 12 minus 1 11 11 into 4 that is 44 so that will be equal to अभी minus 74 plus 44 दे so minus 74 में से plus 44 का में का करना पड़ेगा minus करना पड़ेगा तो वहां पर आएगा 30 और जो साइन हे उदेना है बढ़ेगा so that will be equal to minus 30 and sum will be equal to minus 180 so इसके तो इसके तो इसके तो इसके सम कितना है थी minus 180 then second question आपका find the sum of the given below 34 plus 32 plus 30 plus dash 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 plus 10 34 plus 32 plus 30 सब्सक्राइब करना पड़ेगा थर्टी टू माइनस थैटीफोर जैजर माइनस टू माइनस टू इल्ब वाट आवर कॉमन डिफरेंस अब हमें संतों फैंड करनी है बढ़ हमारे पास यह नहीं है यह पता नहीं कि यह जो तक पता नहीं होगा तक तक हम कहा रहा है कौन सावी फॉर्मुला यूस नहीं कर सकते जो तीनों समेशन के फॉर्मुले उसमें यह क्या हमें कंपल से रही आपदेख सेब़ता है यह न इस वार्ट निर्फॉल अपर नहीं है युद्व नीर्फीं लिफिरेंगे कि हमेरे पास ए-इन रुब इक्वस्तों ऐ सू यह मैनलस इन इंटो इंटो डी अीन है यह रहे ह 34 plus N minus 1 into BMR minus 2 so 10 is equals to 34 plus minus so minus 2N or minus minus plus 2 so 10 equals to 34 plus 2 36 minus 2N minus 2N either 2N when I got or 36 minus 10 that is equals to 26 so N will be equals to 26 by 2 that is 30 yannikya हमें N की value मिल गए अभी 30 अब हमारे पास N की value है N की value है A की value है और N की value है so हम क्या कर सकते हैं second formula use कर सकते so summation will be N by 2 A plus A N yes N है yes N है yes N है नहीं की number of terms so ये sum कितने terms की है 13 terms की समह में का कर मी पढ़ी थी find term मी पढ़ी थी so that will be 13 by 2 into A 34 plus 10 that is 44 22 or again 13 into 22 so 22 to 10 that is 20 or 66 so 286 rule 86 will be the sum of all given AP okay so अब यामने क्या किया first question first formula उसी अर्था और याँ पर second formula आमे इस्ते पर समझना है बढ़ इतना द्हान में रखना है कि यह हमारे पास रहना चाहिए अबर A first time or last time दिये और one more difference दिया तो आप क्या कर सकते है याँ को फेंटर सकते हो और वो फार्पन लोगा इस्ते मार कर सकते हो okay so now next we will move on to the next question next step in NAP D1 A is equals to 5 D is equals to 3 and A N is equals to 50 so find N and S N A is equals to 5 D is equals to 3 and A N is equals to 50 50 so N and S N is equals to what okay तो हमें A N and S N find देने के लिए गो अगर हमारे पास first time है common difference है और A N है अगर first time common difference और A N हमारे पास है तो हम सबसे पहर A N find कर सकते है N-1 into D A N A N A N A N A N A N A T value 5 plus N हमें पाता नहीं N-1 into D A N A N A N A N A N A N So 50 minus 5 is equals to N minus 1 into 3 50 minus 5 that is 45 यह जो multiplication में 3 है यह राएगा तो division में जाएगा So N minus 1 15 So N will be equals to 15 plus 1 N will be equals to 16 Okay So N जो हमारो क्या रहेगा 16 हो जाएगा अभी now S N हम find करना है S N is equals to N by 2 A plus A N N हमें पाता चला N कितना है 16 है So that will be the S 16 16 by 2 A A जो किया हमारा 5 है और A N यह यह लास्ट जो किया हमारी 55 है So 2 1s are 2 8s are 8 into 55 plus 5 60 That is 480 So S 16 जो किया हमारी 480 So जो हमने अन मोनोने find करने के लिए बोला था N S N So N आएगा आपका 16 और S N आएगा आपका 480 Next I give one A is equals to 7 A 13 is equals to 35 Find D Add S 13 A is equals to 7 A A 13 A is equals to 35 D And Yasa 13 will be 1 उन्होंने वो दूब पूचे हैं अभी यह हमारे पास यहाँ पर 1 पता चाहँ रहा है A N हमारे पास 13 है वड़ा हमें D पता नहीं है So D तो 5 रहा है So D के लिए भी आएगा रहा है Same term का रहा है A plus 1 minus 1 Into D A N यानि की A 13 रहेगा यहाँ पर So A A plus 13 minus 1 into D So A 13 के वाई लिए हमारे पास 35 A के वाई दिए 7 Plus 13 minus 1 That is 12 And D D हमें पता नहीं है So 35 minus 7 Is equals to 12D 35 minus 7 28 Is equals to 12D So D will be equals to 28 by 12 So 4 3 दा And 4 7 दा So D will be equals to 7 by 3 Okay So D की वैल्यों हमें पता चल गए अभी D की वैल्यों हो गई So यह हमारा First round हो गए अभी next time हमें लिए फाइंट करना है S 13 फाइंट करना है So simple S N is equals to N by 2 A plus A S 13 ही है Terms हमें पता है So 13 by 2 A जोगी दिया है हमें 7 Plus A N A नहीं ही A 13 जोगी हमें लास्ट हमें What is 35 So 13 by 2 Into 35 plus 7 That is 42 So 21s are 21 21 10s are 210 And 21 3s are 63 So यह total 273 That is yes 30 So यह क्या हमारा Find होगा है जो कि हम उने हमें क्या बोड़ा था Find होने के लिए बोड़ा था Okay So यह इसी तरीवेंगी नियुमरिकल से जिसमें कि क्या है आपको एक कौन से तुर Terms दिये वाले रहेंगे एक unknown term रहेंगी आपको क्या करना है सबसे पहले एक तो जो unknown term में उसे Find करके बार में Summation के लिए जाना है इसमें यह जितने लिए रिकल से इसमें आपको दोनों या फिर तीनों Formula का यूज होगा जो कि आपके पास है Yes and or A यह दोनों Formula का इसमाल इसमें आपको करना पड़ेगा Then इसमें का यह और एक क्वेशन लेते है Given D is equal to 5 Yes and 9 is equal to 75 D is equal to 5 Yes and 9 is equal to 75 Then Find A and A 9 आपको Find करना है A and A 9 is equal to what Okay So सरसे पहले तों A N का formula देख सकते है A N will be equals to A plus N minus 1 into D So A 9 की यह formula निका लेंगे आपका A 9 की बार निका सकते है That is what A plus 9 minus 1 into D So A 9 will be A plus 8 D A 9 will be A plus 8 D Yes suppose हमरे एक्वेशन 1 है Okay Now next हम जासे है S 9 के यह That will be what Again N by 2 into A plus A 9 That is last time So S 9 So 9 by 2 S 9 की यह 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 हमे That is what 75 So 9 by 2 Is कोणने एक्वेशन A plus A 9 की यह है हमारे पास A 9 यह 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 यहा हम लिकेंके A plus 8 D 75 is equals to 9 by 2 A plus A that is 2A plus 8 into DG value that is 5 so 8 into 5 okay so next 75 is equals to 9 by 2 here I have cut to A plus 85 40 so 75 is equals to 9 by 2 अब उपर के इक्वेशन में 2 को कमन निकलता हूं तो अंदर बुचेगा A plus 20 2, 2 will get cancelled and now 9 इदर आके डिविजन में जाएगा 75 by 9 will be equals to A plus 20 3, 3 जा 9 3, 2 जा 3, 2 जा 6 and 3 5 जा 25 by 3 सो और ये जो plus 20 है वो इदर आके minus 20 होगा so A will be equals to 25 by 3 minus 20 बिनों में पुचे नहीं तो ओगा ये तो ये रियल सेन भी ले सकते है so 25 minus 60 upon 3 so 25 minus 60 वो आएगा आपका minus 35 by 3 so that will be your first term और हमें आपके नेक्स काफाइड करना है A9 ये निकिन 9 तरम भी फाइड करने भी ले बोली है so ये 9 का हमारे पास formula है directly A9 is equals to A plus 8D और 8D की वेल्यों में पाता 8D की वेल्यों में पाता है 8D की वेल्यों में कालिए 3 so A9 is equals to 120 minus 35 करना आपको so 85 by 3 ये रहेगा आपका A9 ओके so इस तरी के से क्या हुआ अभी है SM के formula से हमने क्या किया A और A9 find की है so सारे example CC जरी के गए होँआपे कि जिसमें क्या रहेगा आपके पास A का दो unknown terms रहेगे और उसको क्या करना आपको terms को find करना है formula क्यों करना है यहाँ पे कौन सा भी नया formula include नहीं हो रहा है जितना है इसे पूत नहीं formula है simple में होगा correct position और correct situation की हिसाब आपको क्या करना है उसका इस से माल करना है now next question है आपका how many terms of AP 9,17,25 must be taken to give a sum of 6,36 9,17,25 और उन्हेंने एका sum बोली है that is a yes and is equal to उन्हें आपको sum बोली है कितनी 6,36 6,36 so how many number of terms on करना है so आपको n find करना है so a will be equal to 9 d will be equal to 17 minus 9 that is 8 और yes and है हमारे पासल 6,36 और हमें find करना है n is equal to what so simply हमारा first formula है yes and is equal to n by 2 2a plus n minus 1 into d simple हम लिगा करना है इसी formula का हिस्ते माल करना है so s n हमें दिया है that is 6,36 is equal to n हमें पता नहीं n by 2 into 2,8 2 into 9 2 into 9 plus n पता नहीं n minus 1 into d d जो को हमें दिया है 8 so 6,36 is equal to n by 2 9,2 जा 18 8 से अंगर मुटिपला है है so 8 n minus 8 so 6,36 n by 2 into 18 minus 8 that is 10 plus 18 6,36 is equal to n by 2 again उपर से 2 को कम है निका लेंगे so अंदर बूचेगा आपको 5 plus 4 n 2,2 will get cancel so अभी एक्वेशिए आपका 6,36 is equal to n into अंदर मुटिपला करना कड़ेगा याप लिए लेता हम एक्वेशिए so that will be what 6,36 ये 5 n और n into n plus 4 n का square okay so अभी एक्वेशिए आपको क्या लेकरा है अभी याँपे आपको किसमें पहुँच गए एक simple linear pair of sorry quantity equation में आपको पहुँच गए so आपको क्या करना पढ़ेगा अभी याँपे 4 n square plus 5 n plus sorry minus 636 will be equals to the 0 okay so अभी ये quadratic situation में पहँच गएज सहामे का का नवड़ा इसके factors निकाला पढ़ेंगे so that factors will be 53 and 48 और याँच गएज सहामें पहँच गएज सहामें पहँच गएज सहामें पहँच गएगा plus और याँच गएगा minus so 4 n square plus 53 n minus 48 n minus 636 will be equals to 0 यहाँचे कमन निकलेगा आपका n so 4 n plus 53 और यहाँचे कमन निकलेगा minus 12 so अभी गएगा 4 n plus 53 will be equals to 0 so 4 n minus 53 n minus 12 is equal to 53 so 4 n minus 53 is equal to 0 or n minus 12 is equal to 0 अब यहाँचे करता हूँ so 4 n is equal to sorry यहाँचे plus है 4 n is equal to minus 53 और n is equal to 12 n is equal to minus 53 upon 4 और n is equal to 12 so हम इसको नहीं ले से इस value को क्योंकि यह value कैसी आ रहे हैं एक तो rational number आ रहा है और उपर से वो negative term भी है और घाम्याचे से पता है n must be our what always के सरना चाहिए वोगी तो natural number देना चाहिए इस बज़े से इसको नहीं रिजेक करते है और n is equal to our क्याएगा 12 आएगा ओके so जासा कि हमें question में पूछा गया था कि कितने numbers की sum जो है वो 636 आएगी so जो 12 numbers की sum है वो क्या आएगी है हमारी 636 आएगी ओके now next question is the first term of an AP is 5 the last term is 45 and the sum is 400 find the number of terms and the common difference okay so first term the A5 last term the A45 and the sum the A 400 N and D is equal to what जो हमाने पूछा है so SN हमें पता है SN is equal to N by 2 A plus AN SN हमें दिया 400 N हमें पता नहीं जो कि काल्कुलेट करना है A N Y plus 5 plus 45 so 400 is equal to N by 2 into 5 plus 45 that is 50 so 2 ones are to 25 so N will be equals to 400 upon 25 so 25 ones are 25 ones are 6 are so N will be equals to 16 अब हमारे पास N है और हमारे पास AN की भी वह बाई है हमारे पास first N भी है so इसली क्या कर सकते है common difference find कर सकते है AN is equal to A plus N minus 1 into D so A N है हमारे पास 45 is equal to A 5 plus N जो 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 हमारे पास 16 16 minus 1 into D common difference हमें find करना है D so 45 is equals to 5 plus 15 D so 45 minus 5 is equals to 15 D so that is 40 is equals to 15 D so D will be equals to 40 divided by 15 so 5 3s are and 5 8s are so common difference that is our D will be equals to 8 by 3 so N16 आएगा और D आएगा 8 by 3 next question है the first and the last term of AP are 17 and 350 respectively if the common difference is 9 then how many terms are there and what is their sum okay so हमारे पास first term है common difference है और last term है last term है मतलब AN P so first term है A is equals to 17 AN is equals to 350 and what the common difference is 9 D is equals to 9 और हमे क्या find करना है how many terms are there and what is their sum वहां पर कितने sum है और sorry वहां पर कितने terms है और उनकी sum कितने है यहां हम find करना है मतलब हमे N and yes N दोन क्या करना हमे find करना है okay so AN हमारे पास है A है D भी है सो हम सबसे पहले N find कर सकते AN is equal to A plus N minus 1 into D AN हमारा 350 will be equal to A 17 N जो कि हमे calculate करना है N minus 1 into D A हमारा 9 okay so 17 यदर आखे minus 1 जाएगा 350 minus 17 is equal to N minus 1 into 9 350 minus 17 that is what 333 यह जो multiplication यह 9 है विदर आएगा division जाएगा N minus 1 so अभी 9 से 9 1 जा 9 3 जा 27 remainder 6 63 और 9 7 जा 63 so N will be equal to 37 plus 1 that is N is equal to 38 so हमे N मिल गाया जो कि कितना आया हमा 38 आया अब next है N तो मिल गा अभी S N फाइंट करना है so S N will be equals to N by 2 A plus A क्योंकि आम मेरे पास A N भी है A भी है और में N भी पता है so direct इस फाउलम में आप अब लिपूट कर सकते हैं आपको अपने प्लाइज प्लस थाइट अब अब लिपूट यह थाइट आपको यह थाइट आपको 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 इसको करना है 360 7 अब 19 से 367 को मलड़ी बाकर आपड़ेगा आपको 19 7 जा that is 133 carry 13 19 6 जा 19 6 जा 114 114 plus 13 127 so carry will be 12 and 19 3 जा 19 3 जा 57 57 plus 12 that is 69 so 69 7 3 yes 38 यह जा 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 कि उसकी summation okay so यहाँ भे भे आमने क्या किया पहले यहां find किया और बार जा उसका sum find किया okay okay so आज के लिया में एंपे stop करेंगे and the next whatever the remaining questions will be given in the next video so stay team and yes also stay home stay safe thank you